फ्रेंड्स, आज देखेंगे 4 dot belt blouse की कटिंग, वो भी direct kapde पर। ये कुछ मेजरमेंट्स हैं आपके सामने। सिर्फ सात मिनट के अंतर्गत हम लोग इस कटिंग को समझ लेंगे। सबसे पहले हम लेंथ का निशान लगाएंगे, जिसमें एक इंच का जो मार्जिन है वो कंपलसरी रहता है। साढ़े चौदह लंबाई चाहिए तो साढ़े पंद्रह का निशान लेंगे, ठीक है। लंबाई कंप्लीट करने के बाद आ जाते हैं हम शोल्डर पे। पुराने ब्लाउज पर दस इंच का शोल्डर है, ये तैयार ब्लाउज पर शोल्डर है, ठीक है। तो आप ग्यारह इंच लेके हाफ निशान लगाओगे, मतलब साढ़े पाँच का, और उसके बाद आर्म होल का भी निशान लगाएंगे सीधा, और ये इस तरह से मिला देंगे। ये आर्म होल का सीधा निशान होता है, ठीक। अब आ जाएंगे हम इकतालीस चेस्ट, मतलब इसका सीधा सीधा चौथा हिस्सा लेना है, और चूंकि पुराने ब्लाउज का नाप है तो हमको केवल सिलाई मार्जिन लेना है, लूजिंग लेने की आवश्यकता नहीं है। कमर है साढ़े तैंतीस का, तो इसका भी चौथा हिस्सा लेंगे, एक इंच का डॉट लेंगे और डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे। ये इस प्रकार से निशानों को मिला दें, ठीक। अब जैसे ही आप ये निशान मिलाएंगे उसके बाद आपको लेना है ये डॉट, सवा चार इंच की दूरी और अप्रॉक्स चार इंच की ऊंचाई। ये कौन सा डॉट है? पीछे पल्ले का, जो कि हाफ इंच ही लगता है। डीप गला बनाना है तो शोल्डर गले की तरफ हल्का सा डाउन और आर्म होल अंदर की तरफ हल्का सा डाउन करना है, ये ऐसे। बाकी सभी पैटर्न्स पे शोल्डर आर्म होल की तरफ डाउन होंगे। पीछे का गला ग्यारह इंच का है तो ग्यारह इंच इस प्रकार से आपको मार्क कर लेना है, और उसके बाद जो है स्केल से इस निशान को सीधा मिला करके जो भी आप गले का शेप देना चाहते हैं वो यहाँ पर दे सकते हैं। लाइक वो पान गला हो सकता है, गोल गला हो सकता है, मटका गला हो सकता है, जो आपकी इच्छा। उसके बाद यहाँ पर एक इंच की दूरी से आर्म होल की गोलाई और पौने दो इंच की दूरी से आर्म होल की गोलाई घुमानी, मतलब दो आर्म होल गोलाई घुमानी, एक सामने पल्ले का, दूसरा पीछे पल्ले का। ये इस प्रकार से जो है आपको यहाँ पर हल्का सा डाउन करके आर्म होल निशान को लेना है और ये इस प्रकार से कटिंग करना है। अगर आप हमसे रेडी पेपर कटिंग्स मंगाना चाहते हैं हंड्रेड परसेंट फिटिंग गारंटी के साथ, सात दिनों के अंदर अंदर कैश ऑन डिलीवरी पर आप सभी लोगों को डिलीवर्ड होगा। जी हाँ, कैश ऑन डिलीवरी पर। तो एक बार आप मंगा करके देखिए। और फेस्टिवल सीजन ऑफर चल रहे हैं तो कुछ आपको फ्री प्रोडक्ट्स भी मिल रहे हैं, उसका भी आप लोग फ़ायदा उठा सकते हैं। ये इस प्रकार से यहाँ पर हम सीधा ये मार्क कर लेते हैं। ये मार्क क्यों? क्योंकि पीछे पल्ला रख करके ही हम सामने पल्ला तैयार करेंगे। ये इस प्रकार से कंप्लीट पहले मार्किंग कर लेनी है और उसके बाद हमें ये आर्म होल का जो निशान है वो फ्रंट के हिसाब से घुमा लेना है। अब हम क्या करेंगे, सामने का गला सबसे पहले तैयार करेंगे। सात इंच हमको गला चाहिए तो सात इंच का मार्क करके और उसके बाद गले का जो फैलाव आप रखना चाहते हैं ढाई इंच पौने तीन इंच वो रख करके ये इस तरह से एक शेप दे देते हैं सिंपल गोल गले का। आप चाहें दूसरा गला भी रख सकते हैं। ढाई इंच चौड़ा यहाँ पर एक बेल्ट निशान के तौर पर हम लेंगे, सीधा इसको इस प्रकार से मिला लेना है, ठीक। अब यहाँ पर क्या करना है, अप्रॉक्स सवा चार इंच पर हमने डॉट की दूरी ली। डॉट का जो पॉइंट है वो पौने ग्यारह इंच का है, तो शोल्डर से जब हम नापेंगे तो ये कितना नापेंगे, सवा ग्यारह, आधा इंच का मार्जिन ऐड करके, और ये सवा चार आपकी दूरी हो गई। तो इसको इस प्रकार से मिलाना है। मिलाने के बाद जो है हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक इंच डाउन आएंगे और इस निशान को पहले सीधा कर लेंगे।
ठीक, यहाँ पर हम लेंगे लगभग लगभग ढाई इंच का डॉट। ये ढाई इंच को आप तीन इंच भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और उसके बाद ये डेढ़ इंच की दूरी पर एक पॉइंट, यहाँ पर भी डेढ़ इंच की दूरी पर दूसरा पॉइंट, और ये तीसरा पॉइंट जो है वो तीन इंच की दूरी पर लेंगे। तो मेन डॉट से तीन और डॉट क्रिएट करने हैं, जिससे मिला करके ये आपका चार डॉट ब्लाउज बन जाएगा। निशान हमने किधर किधर मिलाया आपने देखा, ये हल्का सा जो शेप है वो देना है, बेल्ट का राउंडिंग शेप होता है ये, ये इस तरह से देखिए। उसके बाद यहाँ पर हम मार्जिन देंगे, तो जो मार्जिन यहाँ पर देंगे वो कितना होगा, हाफ इंच का। केवल ये समझ सकते हो कि हुकाई पट्टी के मार्जिन के तौर पर ये ऐड होंगे, और इधर जो मार्जिन आएगा वो आएगा दो इंच का। ठीक है, जैसे तीन इंच का डॉट ले रहे हैं तो मार्जिन आपको कंप्लीट दो इंच ही देना है, क्योंकि एक इंच पीछे पल्ले का मार्जिन कॉपी हो जाता है। चूँकि वीडियो फास्ट फॉरवर्ड है तो बहुत ज़्यादा डिटेल से नहीं बताऊंगा, हाँ, लेकिन अगर कुछ चीज़ डाउट लग रहा है तो आप उसको देख सकते हैं दोबारा। देखो यहाँ पर सवा तीन इंच आ रहा है, यहाँ पर ढाई इंच आ रहा है। तो ये जो निशान हमने नोट किया वो कौन सा निशान है, बेल्ट कटिंग करने के लिए। और अभी फ़िलहाल इसको कटिंग कर लेते हैं। चारों डॉट के लिए आपको अलग-अलग मार्जिन देना होगा। डॉट के मार्जिन किस प्रकार से दिए जाते हैं ये फोर डॉट के ब्लाउज़ों में जो विस्तार से मैंने बता रखा है उन सभी वीडियोज़ में आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, किस डॉट का मार्जिन किधर दिया जाता है और सभी तरफ पौन इंच का मार्जिन दिया जाता है बाकी तीनों डॉट के लिए। तो वो जो कॉमन मार्जिन हैं उसको आपको ध्यान रखना है, जिधर डॉट लग रहा है उधर नीचे हिस्से पे मार्जिन आता है। बेल्ट को आपको इस तरह से कटिंग करना है, पौन इंच पहले ही मार्जिन छोड़ देना है और उसके बाद यहाँ पर जो आपका मार्क है सवा तीन का वो लेना और उसके बाद जो है ये नाप करके देख लेंगे, जितना आएगा पीछे पल्ला उतना ही आपका बेल्ट का लेंथ होगा। तो ये इस प्रकार से मिलाएंगे और इधर का ऊंचाई कितना रहेगा, ढाई इंच का, पौन इंच आपका अलग से मार्जिन ऐड है। तो यहाँ पर बेल्ट का अब देंगे क्या शेप इस प्रकार से और उसके बाद कर देंगे इसकी कटिंग। तो ये बहुत सिंपल तरीका है फोर डॉट बेल्ट ब्लाउज को डायरेक्ट कपड़े पर काटने का। लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि अगर आप कोई बहुत ज़्यादा हैवी कपड़ा यूज़ कर रहे हैं, महंगा कपड़ा अगर आप ले रहे हैं कटिंग में, तो आप इस बात का ध्यान रखें कि डायरेक्ट कपड़े पर कटिंग करना थोड़ा सा रिस्की भी हो सकता है, क्योंकि इसमें मार्जिन ऑफ एरर बिल्कुल ज़ीरो रहता है। आस्तीन की कटिंग के लिए और बाकी सभी पीसेस के लिए ये जो मेन febric है इसका ध्यान रखना। मेन febric कैसे कटिंग करना है, तो सबसे पहले तो ये देख लेना ये मार्क कितना आ रहा है, सात इंच, और उसके बाद यहाँ पर हम ये टोटल लेंथ का मार्क कर लेते हैं स्लीव्स कटिंग के लिए। इस तरह से ये सीधा निशान लगाएंगे, सीधा निशान लगाने के बाद ये आस्तीन का राउंडिंग शेप दे देंगे। तो क्या-क्या नापना होता है, एक तो लंबाई, दूसरा गोलाई और उसके बाद तीन इंच डाउन आकर के आस्तीन का शेप देना होता है। अब यहाँ पर हमने कट क्यों लगाया, क्योंकि हम इसमें प्लेट्स डालेंगे। ये इस प्रकार से जो है आपको स्लीव्स की कटिंग कर लेनी है। ठीक, ये देखिए एक साइड जो है वो छंटता है तो इसको छांट लेना है।
अब बात करते हैं बाकी पल्लों की। तो ये जो पीसेस हैं ये आपके किस प्रकार से कटिंग होंगे। पीछे का पल्ला डबल फोल्ड बंद हिस्से पर निकालना है, जैसे आप अस्तर में भी निकाले हैं। ये चीज़ दोनों में करना है। पीछे पल्ला कब, जब आपको सामने हुक का ब्लाउज़ बनाना है, ठीक है। अगर इसके अपोजिट है, आपको पीछे हुक का ब्लाउज़ बनाना है तो फिर आप इसको कहीं पर भी निकाल सकते हैं, ये इस टाइप से। और उसके बाद ये जो फ्रंट के पीस हैं डबल फोल्ड कपड़े पर, इसको कहीं पर भी निकाला जा सकता है। ध्यान रखना 4 डॉट बेल्ट ब्लाउज में कहीं पर भी उरेब कपड़े को कटिंग नहीं किया जाता, ठीक है। आड़ी या खड़ी ही कटिंग किया जाता है, उरेब नहीं काटते हैं इसमें। ये इस प्रकार से जो है आपका फ्रंट का जो पार्ट है वो निकल जाएगा। और उसके बाद ये है बेल्ट, जिसको हम योग पट्टी बोलते हैं, तो इसको आपको इस तरह से कटिंग करके निकालना है। और थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन हमने कपड़े पर दिया बेल्ट में। और उसके बाद जो है आप इसमें पाइपिंग की पट्टी, है ना, कमर की पट्टी, बाकी और सभी चीज़ें कटिंग करके निकाल सकते हो, जिससे आपको सिलाई के वक्त और ज़्यादा कुछ मेहनत ना करना पड़े, फटाफट आप सिलाई कर पाएँ। पेपर कटिंग्स अगर मंगाना है, डिस्प्ले पे नंबर चल रहा है, आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कैश ऑन डिलीवरी पर मंगा सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो जरूर से पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।